हेलो लर्नर्स, मैं डॉक्टर इतुबक्षी, डियलेड के सत्र में आपका हार्दिक स्वागत है, आज जिस विशे पर हम चर्चा करेंगे वह है पर्यावरन अध्यन के अंकलन उपकरन, विशेश्टाएं और चैन के आधार, प्रिय चात्र चात्राओ, पर्यावरन अध्यन के आपकलन उपकरन की जब हम बात करेंगे, तो ये आपकलन उपकरन बाकी अध्यनों से अलग किस तरह से हैं, इसके बारे में हम विस्तार से बढ़ेंगे, और इसमें हम आपकलन उपकरनों की विशेश्टाएं और इसको चैन किस तरह से किया जाता है, इसके बारे में विस्त सरप्रथम, हम यह समझेंगे कि आकलन है क्या है? तो प्रिये बच्चों, सबसे पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि आकलन क्या नहीं है. आकलन तुलना करने के लिए नहीं है. और नहीं एक दूसरे के खिलाफ या कुछ निश्चित मानदडों के खिलाफ बच्चों को रैंक करने के लिए है ये शिक्षक को मदद करता है इस तथे का विशलेशन करने के लिए कि प्रतेक बच्चा अपनी उपलब्धी को प्राप्ट करने के लिए कितना अच्छा प्रदर्शन कर सकता है और इसी के साथ आगे सुधार सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक प्रक्रिय प्रदान करता है तो प्रिये चातर चात्राओ कहने का तात्पर ये है कि सारा का सारा हमें जो ध्यान देना है वो इस बात पे देना है कि बच्चा अपनी उपलब्धी और अच्छा प्रदर्शन और आगे सुधार सुनिश्चित करना ये अंकलन के बहुत ही विशेश प्रदर्शियों में संगनात्मक, भावनात्मक और मनोवेग्याने के तीन तथ्य शामिल है और इसलिए अंकलन के लिए कई आकलन तक्नीकों की अवश्यक्ता है तो आईए आज हम यही सब तक्नीकों को विस्तार से जाने और देखें कि EVS में अंकलन के लिए प्रभावी ढ और अंकलन की परिभाशा तो परिभाशा से पहले हमें यह जानना बहुत जरूरी है कि उदेश्य क्या है उदेश्य है बच्चों की अभीव्यति, शम्ता और अनुभूतियाधी का मापन करना शम्ता जो की बच्चों के अंदर पहले से ही छीपी होती है यह जो आज की हमार जो शिक्षा रही है वो शमता को बाहर निकालने में सक्षम नहीं रही है जबकि शिक्षा का सही अर्थ तो था अपना जो भी बच्चों के अंदर प्रतिभाएं चिपी हैं शमताएं चिपी हैं उसको बाहर निकालना तो कहीं न कहीं हमने शिक्षा के अर्थ को अभी तक अच प्रक्रिया है और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ये एक वियापक प्रक्रिया है जिसके बारे में बहुत ही अच्छी तरह से एक शिक्षक के ओपर बहुत बड़ा दाइत्व है इसको अच्छी तरह से इस चीज को सोचने में कि हम अंकलन करें बच्चों का तो किस तरह से क सीसी रोस के अनुसार अंकलन का प्रयोग बच्चे के संपून व्यक्तित्व तथा किसी की समूची स्थितियों की जांच प्रक्रिया के लिए किया जाता है। अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन। यह आमतोर पर सहमती है कि परयावरन शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो मनुश्यों में और वातावरन। वातावरन जो की प्राकृतिक है, मानव निर्मित है, सांस्कृतिक है, टेकनोलोजिकल है, इसके आपसी संबंध में पैदा करता है। परयावरन शिक्षा ज्यान, मूले और द्रिश्टी कौन से संबंधित है। और इसका उदेश्य जिम्मेदार परयावरन वेवहार पैदा करना है। हमारे तीन जो उदेश्य शिक्षा के हैं, नौलेच, वैल्यूस एंड आटिटिउड, ज्यान, मूले और द्रिश्टी कौन। इन तीनों चीजों का परयावरन शिक्षा में बहुत ही महत्व है। और जब भी हम आकलन उपकरन बनाते हैं परयावरन शिक्षा को देखने के लिए तो इन तीनों मूलेओं को उजागर करना एक शिक्षा की जिम्मेदारी है। अभी हम जानेंगे कि लक्षे क्या हैं? परयावरन शिक्षा का लक्षे जो है वो यूवाओं को परयावरन सरंक्षन में जुनून जगाना। अब मैं यूवाओं की बात क्यों कर रही हूँ? क्यूंकि आने वाले कुछ सालों में भारत एक ऐसा देश बन जाएगा प्रिये बच्चों जिसमें की पूरी विश्व के मुकाबले में भारत में सबसे जादा युवा होने वाले हैं कहने का आर्थ ही ये है कि मेरा भारत महान, मेरा भारत जवान बन जाएगा तो इसलिए युवाओं में, युवक और यूवतियों में पर्यावरन सरक्षन में जुनून जगाना ये इसका बहुत बड़ा लक्षे है पर्यावरन जागरुकता, ज्ञान और समझ को बढ़ावा देना युवा लोगों के व्यक्तित को बढ़ावा देना और उनके व्यक्तिगत विकास को आगे बढ़ाना ये हमारे लक्षे हैं मोटे तोर पर पर्यावरन शिक्षा के शिक्षकों को लगातार समय की मांग के मुताबिक अंकलन उपकरनों को विक्सित करने का निरंतर प्रियास करते रहना चाहिए अब कुछ प्रासंगिक अंकलन उपकरनों की अगर मैं बात करती हूँ तो वो हैं अवलोकन, observation, अनुसूची, checklist, rating पैमाने, audio-visual recording उपकरन तो प्रिये बच्चों, ये जो अंकलन के उपकरन है, ये परियावरन शिक्षा में जब हम इनको प्रयोग करते हैं तो हम इनका अंकलन बच्चों का बहुत अच्छे से कर पाते हैं अंकलन करने के दो मुख्य उदेश्य हैं, जिसमें से एक है योगात्मक ये योगात्मक आंकलन जो होता है जिसको हम summative assessment भी कहते हैं पीछे मुड़कर देखता है और जो पहले से सीखा गया है उसका निरने करता है ये समान्यता परीक्षाओं के स्वरूफ में आयोजित किया जाता है जहां विद्यार्थियों को परीक्षा में प्रशनों के प्रति उनकी उपलब्धियों को बताएगे श्रेनी करत क्षेत्र दिये जाते हैं और उनके परिमानों की reporting की जाती है तो जो अंत में परीक्षा ली जाती है योगात्मक आकलन वो होता है जो कि हम पूरे साल में बच्चों ने क्या किया है उसको जब हम देखते हैं उसका आंकलन करते हैं वो योगात्मक आंकलन कहलाता है दूसरा उदेश्य जो है वो है निर्मान आत्मक जो कि पूरा साल भर पूरे सत्र भर बच्चों का चलता रहता है और जिसका स्वरूप जो है अनुपचारिक और निदानिक होता है निदानिक निदान देना बच्चों को remedial जो है कुछ चीजें ऐसी प्रदान करना कि उनकी शिक्षा में जो है वो निदान किया जा सके शिक्षक उन्हें शिक्षन की प्रिक्रिया के अंग के रूप में उप्योग करते हैं उधारन के लिए यह पता लगाने के लिए प्रश्न पूछने का इस्तेमाल किया जाता है कि क्या विद्यार्थी ने किसी चीज को समझा है या नहीं इस अंकलन के परिणामों को फिर अगले शिक्षन अनुभव को बदलने के लिए उप्योग किया जाता है तो मोटे तोर पर हम इसे निगरानी और फीडबैक इस अंकलन का बहुत ही जरूरी हिस्सा समझ सकते हैं कुछ अवश्यक पहलूं उपर भी जरूर बात करना चाहूंगी प्रियचात्रो जो अवश्यक पहलू है जब भी हम अंकलन उपकरन के बारे में बात करते हैं तो तीन अवश्यक पहलू इसके आते हैं पढ़ाने से पहले पढ़ाते समय और पढ़ाने के बात तो जब पढ़ा पढ़ाने से पहले अंकलन से आपको यह जानने में मदद मिलती है कि विद्यार्थी क्या जानते हैं और पढ़ाने से पहले क्या कर सकते हैं यह आधार रेखा निर्धारित करता है और आपको अपनी शिक्षक योजना तैयार करने में बहुत ही सहायता करता है पढ़ाते समय द ये जरूर एक शिक्षक के रूप में आपको इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना है कि क्या उनमें सुधार हो रहा है इससे आपको अपनी शिक्षन पधती, संसाधनों और गती विधियों का समायोजन करने में मदद मिलेगी यह आपको यह समझने में मदद करेगा कि विधियार्थी वांचित उदेश्य की दिशा में किस प्रकार प्रगती कर रहा है और आपका शिक्षन कितना सफल है यह देखने के लिए पढ़ाते समय आपको निरंतर यह सोचना है कि विधियार्थी में सुधार हो रहा है या नहीं इसके तीसरे पहलू पर बात करें जो कि शिक्षन का बहुत ही बड़ा अवश्यक पहलू है वो है पढ़ाने के बाद शिक्षन के बाद किया जाने वला आंकलन पुष्टी करता है कि विद्यार्थियों ने क्या सीखा है और आपको दर्शाता है कि किसने सीखा है और किसे अभी मदद की जरूरत है बहुत जरूरी है ये देखना कि कितने बच्चों ने सीख लिया है क्योंकि हमारी जो कक्षा है वो अलग-लग तरह के बच्चों से भरी रहती है तो किसने सीखा है इसको भी मदद की जरूरत है इससे आप अपने शिक्षन के लक्षे को प्रभावी अंकलन कर पाएंगे अब हम अंकलन के उदेश्यों पर बात करेंगे अंकलन के उदेश्य जो हैं अंकलन उपकरन निर्धारन करने से पहले उसके हर एक उदेश्य को बहुत ही ध्यान से सोचना चाहिए क्योंकि परियावरन शिक्षा में उदेश्य बाकी शिक्षिनों से थोड़े से भिन रहेंगे क्योंकि परियावरन शिक्षा जो है ये एक तरह से दृष्टी कौन को बदलने का एक बदलने की एक शिक्षा है तो इसके उदेशियों में बच्चों में अपेक्षिद वेवहार एवं आचरन परिवर्तन की जांच करना यह जानना कि बच्चों ने कुशलताओं योगेताओं आदी को कितना ग्रहन किया है और बालकों और बालिकाओं की सभी कठिनाईयों का निर्धारन करना तथा उनके दोशों को जानना उपचारात्मक शिक्षा प्रदान करना भी इसका एक बहुत ही एहम उदेश्य है तो प्रिये बच्चों उपचार देना किसी को किसी की भी शिक्षन में उसको उपचार देना निदान देना जिसको हम रेमीडियल भी कहते हैं रेमीडियल टीचिंग कहते हैं उपचारात्मक शिक्षा प्रदान करना बालकों की चहुमुखी विकास को निरंतर गती प्रदान करना इससे अध्यन और अध्यापन दोनों का मापना कर हो सकता है अंकलन द्वारा प्रयोजन शिक्षन विधियों की उपयोगिता एवं विद्याले की समस्त क्रियाओं का अंकन करना है अब प्रश्न ये आता है कि आंकलन उपकरनों की हमें आवश्यक्ता पढ़ी क्यों यदि हमारी एक शिक्षक शिक्षक पढ़ाने से पहले भी पढ़ाने के बाद भी और पढ़ाते समय भी सब कुछ देख रहा है तो हमें आकलन उपकरनों की अवश्यक्ता क्यों पड़ी तो प्रिये चातर चातराओ प्रभावी और सूचनात्मक आकलन में शिक्षक कई तरह की आकलन रननीतियों का इस्तेमाल करते हैं जो विध्यारतियों को सीखने के कई अफसर देकर इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं ध्यान दीजिएगा इस बात पर कई अफसर देकर क्योंकि जो आज की शिक्षा है, आज का अंकलन है वो एक अफसर पर निर्धारित नहीं किया जा सकता कई अफसर देने हैं क्योंकि ये एक सतत्थ प्रक्रिया है तो केई अफसर देकर इस निशकर्ष पर पहुंचना है की, वे क्या जानते हैं, वे क्या समझते हैं और वे क्या कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, बहुत सारी ऐसी प्रतिभाएं इन बच्चों में होती हैं, जो वो कर सकते हैं, प्रन्तु हम उनको अफसर नहीं देकर, जो वो कर सक कि वो क्या क्या सीख सकते हैं उसकी जानकारी दर्ज करना जिसको हम information form के रूप में भी जानते हैं जब आप किसी भी उपकरन की मदद से छात्रों की सीख की गहराई के बारे में जानकारी रिकॉर्ड करते हैं तो यह सीखने का अकलन होता है इस दर्ज जानकारी के अधार पर जब आप सीखने के लिए आगे की गदिविधियों की योजना बनाते हैं तो इसे सीखने के लिए या जिसको हम उपचार भी कहते हैं रेमीडियेशन कहते हैं और उसके लिए हम जब नई रूपरेखा बनाते हैं नई योजना बनाते हैं तो वो हमारा एक उपकरन की अवश उपकरन का बहुत ही अवश्यक पहलू है जिसमें हमें ध्यान देने की जरूरत है अब हम उपकरन जब भी बनाते हैं इसके कुछ पद होते हैं स्टेप्स होते हैं तो आंकलन के उदेशियों का चियन और निर्धारन करना ये इसका पहला पद है कि आंकलन के उदेशियों का च जेयन करना, अंकलन प्रविद्यों का प्रयोग और परिणाम निकालना, परिणामों की व्याखिया वर समान्यखरन करना, ये मैं पदों की बात कर रहे हूं कि इस तरह से हम जब भी कोई अंकलन का तरीका सोचते हैं तो ये उसके पहले steps होने चाहिए पद होने चाहिए अंकलन एक सतत प्रक्रिया है हम अगर इसकी प्रक्रिती की आज चर्चा करें तो अंकलन के जो steps की हमने बात की वो क्यों करना जरूरी है क्योंकि ये एक सतत प्रक्रिया है और शिक्षन प्रक्रिया का अभिन अंग है इसका सीधा संबंद शिक्षा के उदेश्य से होता है ये बालकों के परिनामों की गुनवत्ता, मूल्य और प्रभाव के आधार पर उनके भावी कारेक्रमों का निर्धारन करता है तो प्रिये चात्रो ये एक सतत प्रक्रिया है और पर्यावरन शिक्षा में सतत प्रक्रिया से ही हम एक बहुत ही प्रभावशाली अंकलन कर सकते हैं अंकलन का प्रमुक प्रयोजन वेवहारगत परिवर्तन की दिशा, प्रकृति एवं स्सतर के संबंद में निर्ने करना होता है और ये शिक्षा के उतेशियों की प्राप्ती की सीमा का निर्धारन करने वाली एक प्रकृया है अब सवाल ये उठता है कि पर्यावरन शिक्षा की जब हम बात करें हैं तो अंकलन उपकरनों का चयन किस तरह से किया जाए क्या चीज़ें ध्यान में रखी जाएं कि हमने ये चयन ये उपकरन हमने इस बच्चे पर अभी हमने प्रियोग करना है तो कोई भी उपकरन प्रियोग करने से पहले प्रिये चात्रों ध्यान दें कि उपकरन जो है वो वैध्य होना चाहिए वैध्यता जिस उदेशे का अंकलन करना हो उस उदेशे का अंकलन हो जाए तो समझे वो उपकरन वैध्य है विश्वसनियता विश्वसनियता का अर्थ है विश्वास का पात्र अर्थात जब आपको अंकों का बदलाव ना हो और दोबारा चेक करने पर भी अंक समान रहें तो जो आपने उपकरन प्रयोग किया था वो विश्वसनिये है वस्तुनिष्ट प्रश्ण विश्वस्निये होते हैं निभन्त वाले जो प्रश्ण होते हैं वो कहीं न कहीं थोड़ा सा उनके ओपर हम कह सकते हैं कि विश्वस्निये नहीं होते हैं वस्तु निष्ठता जब भी हम अंकलन के उपकरन को चेयन करते हैं तो वस्तु निष्ठता का ध्यान अखना बहुत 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 जरूरी हो जाता है क्योंकि अंकलन पक्षपात रहित होना ही चाहिए वस्तु निष्ठता में प्रश्ण का अर्थ सपष्ट होता है और उसमे कोई भी भ्रांती नहीं होती है इसका अगला जो ध्यान देने के लिए बहुत मुहत्वपुन बिंदू है वो है व्यापकता अंकलन का क्षेत्र व्यापक होता है अर्थात गहराई में अंकलन करते समय किसी भी विश्य की गहराई से प्रश्न पूछना बहुत ही आवश्यक है एक शिक्षक के लिए उपयोगीता अच्छा अंकलन हमेशा जीवन के लिए उपयोगी होता है प्रिय चातरो अगर हम ध्यान दें तो जो शिक्षा का मुख्यध दे है वो है उपयोगीता वो शिक्षा किसी काम की नहीं होती जिसमें उपयोगीता ना हो तो कोई भी शिक्ष उपयोगी होना बहुत जरूरी होती है इसी तरह से आंकलन उपकरन का चेन करते हुए यह ज़रूर ध्यान में रखें कि वह उपयोगी हो विभेदी करन आंकलन में बच्चों के विभेद कर सकने की शमता होनी चाहिए जिससे कि आंकलन की निश्पक्षता बनी रहे विशेश उदेशे को सपष्ट करना बहुत जरूरी है कि हम जब भी आंकलन करने के लिए किसी भी आंकलन उपकरन को उपयोग करें तो उसका विशिष्ट उदेशे हमेशा ध्यान में रखें सबसे उपयुक्त आंकलन तक्नीक चुनना और क्योंकि हर बच्चा अलग है हर बच्चा कोई भी कक्षा में एक बच्चा दूसरे के समान नहीं है तो आंकलन तक्नीक भी समान कैसे हो सकती है अब उपकरन विक्सित करने के कुछ मूलफूत कदम है जिस पे हम चर्चा करेंगे एक प्रसंगिक उपकरन तयार करना ये बहुत ध्यान में रखने की ज़रूरत है एक प्रसंगिक उपकरन को तयार करना वैध्य, विश्वस्निय और लचीला बनाने के लिए उपकरन का अन और लचीला पन जो है उपकरन तयार करते समय जरूर ध्यान में रखें क्योंकि कई बार एक ही उपकरन हर बच्चे पर सही नहीं बैठता है अकलन उपकरन के कुछ महत्वपूर्न केंदर बिंदू हैं उपकरन को शिक्षन सीखने की सामगरी से मेल खाना चाहिए सरल अवधारनाओं से शुरू करें और ये बहुत लंबा भी नहीं हो और बहुत छोटा भी नहीं हो और जरूर याद रखें सरल अवधारनाओं से शुरू करें कोई भी उपकरन जो है कोई भी अंकलन उपकरन है उसको शुरुआत में सरल अफधार नहीं होनी चाहिए और ये बहुत लंबा और बहुत छोटा नहीं हो इस बात का खास धयान रखे समय बध्धिता बहुत जरूरी है समय बध्ध होना जैसे हमारे true false questions होते हैं सत्ते जूटे जिसको हम परिक्षन करते हैं उसके लिए आधा मिनट प्रती आइटम और जो बहु विकल्पी होते हैं multiple choice questions उसके लिए एक मिनट प्रती आइटम जो है वो आप दे सकते हैं एक छोटा उत्र जिसमें बहुत छोटे very short answers होते हैं तो उसके लिए दो मिनट एक सिमित निबंध प्रेश्ण के लिए 10 या 15 मिनट और एक व्यापक निबंध प्रेश्ण के लिए लगभग 30 मिनट का समय जो है वो हम अपने बच्चों को दे सकते हैं अब मैं आपके साथ चर्चा करना चाहूंगी अंकलन की विधियां क्या हैं किस किस तरह से हम इनका अंकलन कर सकते हैं तो सबसे पहले जो विधी है वो है मनोवेग्यानिक परिक्षन psychological testing ये व्यक्ति की मानसिक तथा व्यवारातमक विशेश्दाओं का वस्तूनिष्ट और मान्वी कृत्प मापक होता है कि किसी भी बच्चे में क्या क्या उसके अंदर मनोवेग्यानिक प्रधिभाएं चुपी हैं क्या उसकी कमजोरियां हैं ये सब हम मनो वेग्यानिक परि इसे विश्षिष्ट उत्पात की उपयोगिता के संबंध में सर्वेक्षन करता है। व्यक्ति अधियन जिसको हम केस्टेडी के रूप में भी जानते हैं। इस विधि में किसी आदमी के मनोवेग्यानिक गुनों तथा मनोसामाजिक और भोतिक पर्यावरन के संबंध में मनोवेग्यानिक इतिहासादी की गहनता का अध्यन किया जा सकता है। प्रेक्षन जिसको हम अवलोकन भी कहते हैं इसमें व्यक्ति की स्वाभाविक दशा में घटित होने वाली ताक्षनिक व्यवहारगत घटनाउं तथा व्यवस्थित संगठित तथा वस्तोनिष्ठ धंक से अभी लेखों पर तैयार कर सकते हैं और यह जो अवलोकन की प्रक्र क्या से लिए यह परयावरन शिक्षा में बहुत ही जरूरी हो जाती है क्योंकि पर्यावरन शिक्षा ऑफलोकन के द्वारा बहुत ही अच्छी तरह से उसका कलन हम कर सकते हैं कि हमने, क्या उदेश्य था अÄमने क्या पाना था और हम कितना पा चूके हैं बच्चों को और क उतनी जरूरत है आत्म प्रतिवेदन सेल्फ रिपोर्ट ये बहुत जरूरी है क्योंकि जितना हम बच्चों को खुद से काम करने के लिए प्रेरित करेंगे उतना ही अच्छा अकलन हम उसका कर पाएंगे इस विधी में व्यक्ति स्वियम अपने विश्वासों मतों आदी के बारे में तथ्यात्मक सूचनाएं प्रदान करता है और संचित अभिलेक पत्र क्युमिलेटिव रिकॉर्ड जो होता है जैसे बच्चों का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, नैतिक, मनोवेग्यानिक अभिलेक तयार करना घटना वृत स्कूल में घटित होने वाली घटनाएं इन सब का विवरन, पर्यावरन शिक्षा में बहुत ही अवश्यक है क्योंकि कई बार ऐसा हम देखते हैं प्रिये चात्रो की बच्चा कहीं जा रहा है, वो किसी चीज़ का वलोकन करता है और जब वो वापस आकर स्कूल आकर या घर आकर उस पूरी घटना को विस्तार से अ कलन कर सकते हैं और उन घटनाओं में किस चात्र की क्या उपलब्धी हुई है इस बात का विवरन हम बच्चों को देकर उनकी उपलब्धियों को मापने में बहुत ही सहाइक होता है निर्धारन मापनी, रेटिंग स्केल, जिसमें की हम बच्चों को ग्रेड देते हैं, अच से आगे कितनी जरूरत है, सिखाने की या करने की. इससे ही को आगे बढ़ाते हुए हम एक और विधी जो की बहुत ही बहुत ही अवश्यक और बहुत ही महतपून विधी है, वो है पोर्टफॉलियो. समय की एक निश्चित अवधि में विध्यारीघू द्वारा किये गे कारें का संग्रह पर्यावरन शीक्षा में विध्यार्थी बहुत सी ऐसी वस्तुएं एकत्रित करते हैं जिसको की वो पोर्टफोलियों में लगा कर अपनी प्रतिभाओं को अपने अंदर छुपी भावनाओं को उजागर कर सकते हैं ये रोजमरह के कारें भी हो सकते हैं या शिक्षार्थी के कारें के उतक्रिष्ट नमूने भी हो सकते हैं उधारन के लिए बच्चों के प्रकृती संग्रह कार्मिक प्रगती का रिकॉर्ड रखना अब ये सब जब हमने इनकी बात की सारी की सारी प्रक्रियाओं की बात की आंकलन जो विधियाँ हैं अनकी बात की ये सारी की सारी विधियाँ जो हैं ये क्या हैं? किसके उपर निर्भर करती हैं? हमारी सतत और Continuous Assessment जो की तीन प्रकासियो होती है लिखित, मौखिक और प्रदर्शन तो जब हम मौखिक की बात करते हैं तो ये चात्रों को सीधे शिक्षक के सवालों के जवाब देने या तैयार बयान रिपोर्ट पेश करने की अनुमती देता है पर्यावरन शिक्षा के वहवारिक भाग के लिए ये एक बहुत ही अच्छा पूरक परिक्षन हो सकता है मौखिक जो हमने तकनीक की बात की वो अब मौखिक तकनीक जो है वो बहुत से उसके बहुत से स्वरूप हो सकते हैं प्रियाचात्रों जिसमें की बहस डिबेट बहुत ही एहम है जिसमें मौखिक प्रशन है औरल क्वेशन्स है प्रशनोत्री है चर्चा है डिसकॉशन है तो ये सब हमारी मोखिक तक्नीके हैं जिसके द्वरा हम चातर चात्रों को बहुत ही अच्छे से जिनका आकलन कर सकते हैं अब अगर हम बात करते हैं लिखित तक्नीकों की तो ये ऐसी तक्नीके हैं जिसमें चात्रों को स्वियम प्रश्णों परिस्थितियों के उत्तर देने के ल बहुत अलग-लग तरह से डिपेंड करेगा कि आप किस तरह की बद्धती किस तरह की जो तकनीक है उसको यूज करते हैं इसके आगे बहुत ही इंपोर्टेंट जो है परियावरन शिक्षा में वह है परफॉर्मेंस टेस जिसको हम प्रदर्शन जांच भी कहते हैं प्रदर्श करने के बहुत अलग-लग धंग हो सकते हैं जैसे असली वर नकली परीस्थितियों पर प्रतिक्रिया देना सामगरी या उपकरन में जोड तोड करना चित्र बनाना निर्देशों का पालन करना सिमित समय में एक श्रिंकला को निश्पादित करना बच्चाओं को एक भी बात की अवलोकन जो है परियावरन शिक्षा में बहुत एहम भूमिका निभाता है और अवलोकन के द्वारा हम बहुत ही अच्छा आंकलन एक वच्चे का कर सकते हैं उधारन के लिए उसकी आदतें और परियावरन के प्रति द्रिश्टी कौन स्वतंतर रूप के साथ ह सायोगी रूप से काम करने की योगेता कक्षा में विविधता का उत्तर देना और विचारों और समझ का विकास तो सारांश में मैं यही कहना चाहूंगी कि आज के इस सत्र में हमारी इस चर्चा से यह सपष्ठ हुआ है कि वर्तमान विद्याली शिक्षन अंकलन वेवस्थ हमें वियापक सुधारों की जरूरत है बहुत जरूरी है कि हम अपने अकलन तकनीकों का सुधार करें अकलन की प्रक्रिया कक्षा में चल रही सीखने सिखाने की ही एक प्रक्रिया है और अंकलन के वही तरीके अच्छे होते हैं जो बच्चों को सीखने की गती और सिखाने क तरीकों के अनुरूप होते हैं तो इसी के साथ डियर लर्नर्स मैं आपका धन्यवाद दूंगी और हम इस सत्र को आज यहीं समाप्त करते हैं धन्यवाद